देखिए, Bihar में आज से सिपाही भर्ती परीक्षा की शुरुआत हो चुकी है। आपको बता दें कि Bihar के 38 जिलों के 545 केंद्रों पर यानी 545 सेंटर्स पर इस भर्ती परीक्षा का ये कह लें कि परीक्षा लिया गया है और कहा जा रहा है कि ये जो परीक्षा है ये 7 अगस्त से यानी आज से ये परीक्षा शुरू हुई है और 28 अगस्त तक ये परीक्षा चलेगी। आपको बताते चले कि 6 से 7 चरणों में Bihar में सिपाही भर्ती परीक्षा होने वाली है और बताते चले कि पहले ही दिन इस भर्ती परीक्षा में कुल 18 लाख परीक्षार्थी शामिल हुए और इस परीक्षा को दिए। लेकिन आपको बता दें कि इस परीक्षा के पहले दिन ही Bihar से खबर सामने आई और कहा गया कि Bihar के खगड़िया जिले में आ, फेक आंसर की और प्रश्न पत्र मिले हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। अभी परीक्षा की शुरुआत होती ही है, 7 अगस्त को पहले चरण की परीक्षा होती है और उस दिन एक खबर सामने आती है कि Bihar के खगड़िया जिले में एक मैरिज हॉल में बैठकर बहुत सारे लोग जो हैं वो फर्जी पेपर सॉल्व कर रहे हैं और उनके पास फर्जी प्रश्न पत्र है, फर्जी आंसर की है। क्या है पूरी खबर हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बता रहे हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे और आप देख रहे हैं Sach Talks. दरअसल मंगलवार की देर रात पुलिस टीम ने छापेमारी कर सॉल्वर गैंग के मास्टरमाइंड सहित 10 लोगों को पकड़ा है। पुलिस को जानकारी मिली थी कि सॉल्वर गैंग 90 कैंडिडेट्स को एक मैरिज हॉल में इकट्ठा कर ओएमआर सीट पर प्रश्न सॉल्व करवा रहा है। मास्टरमाइंड परबत्ता प्रखंड के न्यायगांव का रहने वाला है। आरोपी दिवाकर कुमार ने परीक्षार्थियों से एक एक लाख रुपए लिए थे। सभी कैंडिडेट्स को प्रश्न पत्र देने की बात कही गई थी। पुलिस ने मैरिज हॉल से पकड़े गए सभी परीक्षार्थियों का सत्यापन कर परीक्षा में शामिल होने के लिए छोड़ दिया है। इधर पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। खगड़िया के एसपी चंदन कुमार कुशवाहा आज इसे लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। परबत्ता पुलिस को मौके पर से परीक्षा से जुड़े फर्जी ओएमआर सीट सहित कई प्रश्न पत्र भी मिले हैं। इधर पटना के टीपीएस कॉलेज के पास गली में कुछ अभ्यर्थी मोबाइल से देखकर पर्ची पर कुछ नोट करते दिखाई दिए। हालांकि टीपीएस कॉलेज में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था देखी गई। सदर एसएसपी स्वीटी सहरावत खुद केंद्र पर पहुंचकर जायजा लेती नजर आई। वहीं एएन कॉलेज परीक्षा केंद्र के पास भी एक महिला परीक्षार्थी जो थी मोबाइल से कुछ नोट करती हुई दिखी गई है। आपको बता दें कि ये खबर जो है वो सुबह सुबह सामने आई। बताते चले कि परीक्षा 7 अगस्त से 28 अगस्त के बीच होगी। इसके लिए 38 जिलों में 545 यानी 545 सेंटर बनाए गए हैं। पटना के परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थी पहुंच चुके हैं। बताते चले कि टीबीएस कॉलेज के बाहर बड़ी संख्या में परीक्षा देने के लिए अभ्यर्थियों की भीड़ आई थी और बताते चले कि अलग-अलग सेंटर पर काफी ज्यादा संख्या में अभ्यर्थियों की भीड़ पहुंची है। आपको बताते चले कि हर सेंटर पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए हैं, लेकिन इसी बीच खगड़िया से खबर सामने आई कि एक मैरिज हॉल में बैठाकर जो सॉल्वर गैंग का आदमी था वो 10 लोगों को पेपर सॉल्व करा रहा था। बहुत सारे लोगों को एक हॉल में बिठाकर फेक पेपर, फर्जी पेपर, और उसके पास आंसर की था और वो पेपर सॉल्व करा रहा था। हालांकि Bihar पुलिस पकड़ चुकी है, लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। बाकी आगे क्या कुछ होगा हम आपको खबर में बताएंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। मिलते हैं ऐसे ही किसी नई खबर के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए। धन्यवाद।